Hello and welcome friends, आईए सीखते हैं कि Libra Writer और MS Word, यानि कि Libra Writer का जो MS Word जैसा software होता है और MS Word यानि कि Microsoft Word दोनों में SubScript और SuperScript की shortcut की क्या use होती है, कैसे हम SubScript और SuperScript का इस्तमाल कर पाएंगे, तो सबसे पहले MS Word की बात कर लेते हैं, देखिए, ये जो है SubScript, मैंने यहाँ पर बना कर रखा SubScript यानि, जो भी आप लिखेंगे, Alphabet, उसके ठीक नीचे जो आएगा, वो उसे कहते हैं हम SubScript, जैसे यहाँ A2 प्लस B2 लिखा हुआ है, तो जैसा कि आप देख सकते हैं, ये 2 नीचे आया हुआ है, तो इसे हम बोलते हैं SubScript, SuperScript क्या होता है, जो Alphabet के उपर लिखी जाती है, ये SuperScript है, इसके लिए जो shortcut की use होती है, उसके बारे में बात करेंगे, पले मैं इधर आ जाता हूँ, बीच में, अब यहाँ पर मैं लिखता हूँ दुबारा से A2 प्लस B2, तो देखिए जो shortcut की use होती है, वो use होती है, MS Word में, control, shift और plus button use होती है, square के लिए, यानि square को हम बोल एक बार click कर दूँगा, तो ये हट जाएगा, ठीक है, तो ये अब ये हट चुका है, अब हमें लिखना है A2, तो उपर लिखना है न, तो या तो आप यहाँ पर click कीजिए, तो मैं यहाँ पर click कर देता हूँ, ठीक है, तो A2 हो गया, अब फिर दुबारा click करूँगा, तो normal हो जाएगा, तो यहाँ पर ही आप click कर दीजिए, तो आप normal position में आ जाएगे, प्लस B square लिखना है, तो प्लस B लिखा हमने, अब फिर हमें वही position लानी है, square वाली, ठीक है, तो यहाँ पर click करेंगे, तो square वाली position दुबारा से आ जाएगी, एक shortcut key की भी, shortcut की लगाने का भी ए इस्तमाल नहीं करेंगे, आपको alphanumeric key का ही इस्तमाल करना है, तो ध्यान रखिए, control, shift और plus button दबाईए, जैसे ही यह करेंगे, तो यह line के ऊपर चली जाएगी, और यहाँ पर A square प्लस B square आप लिख पाएंगे, ठीक है, फिर normal position में आना है, तो control, shift और plus button प्रेस कीजिए, तो आप normal position में आएंगे, फिर आप normal लिख पाएंगे, जैसा कि मैं आपको दिखा रहा हूँ, चलिए, यह तो बात रही, sub script की, super script की, अब हम बात करते हैं, sub script की, तो sub script जो है, line के नीचे लिखी जाती है, यानि alphabet के नीचे लिखी जाती है, तो यहाँ पर मैं लिखता हूँ A2, तो लिखने के लिखा करेंगे, आप यहाँ पर click कर सकते हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है, X2, इसके नीचे इसके shortcut की भी आ रही है, तो यहाँ A2 लिख दिया हमने, ठीक है, अब normal position में आना है, तो अब मैं shortcut की का use करके normal position में आता हूँ, तो आपको दबाना है control के साथ equal to button, control और equal to button दबाना है, जैसे control के साथ equal to दबाएंगे, normal position में आ जाएंगे, अब plus लिखा हमने, अब लिखना है B2, तो यहाँ B लिखा हमने, अब फिर control के साथ equal to button दबाईए, तो आप normal position में जो subscribe वाली position है, वहाँ आ आ जाएंगे, और इस तरीके से हम subscribe का use MS Word में कर पाते ह ठीक है, आईए अब बात करते हैं, Libra Writer की, ठीक है, तो Libra Writer को हमें पहले open करना है, package है इसको open किया, यहाँ पर writer, document जो software है, यह हमार MS Word जैसा software है, जिसे हम Libra Writer के नाम से जानते हैं, यहाँ पर आ चुके हैं हम, अब हमें क्या करना है, सबसे पहले super script देखना है, यहाँ प अब हमें super script करना है, तो क्या करना है, super script बनाने के लिए आपको यहाँ पे देखिए दिया हुआ है, और इसकी shortcut की भी आ रही है, control, shift और P बटन, यहाँ पर click कीजिए, यहाँ तो shortcut की का use कर सकते हैं, तो मैं यहाँ पर shortcut की use कर लेता हूँ, control, shift और P, एक बार प्रेस कीजिए तो यह superscript में आ जाएगा, अब इसको आप superscript में लिख लिए आपने, यहाँ पर control, shift और फिर से plus button P दबाएंगे, तो यहाँ पर आ जाएंगे आप normal position में, अब plus, अब मैं लिखता हूँ B2, यानि कि नीचे लिखूंगा, यानि कि subscript की बात करेंगे हूँ, तो यहाँ लिख लिखना चुरू करता हूँ, तो यह यहीं पर लिखना start हो जाएगा, अब हमें normal होना है यहाँ से, जैसे ही normal होने की हम कोशिश करेंगे, तो हमको क्या प्रेस करना होगा, control, shift और B बटन दुबारा से प्रेस करना होगा, और हम normal position में आ जाएंगे, तो उमीद करता हूँ कि यह बात आपको समझ में आई होगी, कि normal कैसे होना है, liberal writer में, और आपको super script वाली position में कैसे आना है, और sub script वाली position में कैसे आना है, यह बात आपको समझ में आ गई होगी, अगर वीडियो पसंद आ है, तो इसको share करें, thank you for watching this video.